नमस्कार बच्चों, just start GS with kk sir में आप लोगों का स्वागत है। हम C-TET के सिलेबस की चर्चा कर रहे हैं अकॉर्डिंग टू सिलेबस बढ़ते हुए। पिछले वीडियो में हमने पढ़ा था शिक्षण विधि में विश्लेषण और संश्लेषण विधि। इस वीडियो में हम पढ़ेंगे आगमन और आगमन एवं निगमन विधि। आग इस शिक्षण की बहुत ही महत्वपूर्ण विधियां हैं जो कि इससे संबंधित बहुत से प्रश्न आते हैं। तो इस विधि में हम सबसे पहले देखते हैं आगमन और निगमन विधि में क्या है, आगमन विधि क्या है। जैसे हमने इससे पहले संश्लेषण, विश्लेषण और संश्लेषण में पढ़ा था, विश्लेषण विधि में हम अज्ञात से ज्ञात की ओर बढ़ते थे और संश्लेषण में हम ज्ञात से अज्ञात की ओर बढ़ते थे। उसी तरह आगमन विधि जो होती है पूरी तरह से प्रैक्टिकल पर निर्धारित होती है। इसमें बच्चों को ढेर सारे तथ्यों को समझने के लिए किया, किया जाता है। जैसे विश्लेषण में हमने टुकड़ों टुकड़ों में करके अध्ययन किया था किसी चीज़ को ज्ञान करने के लिए, उसमें सेम यही करते हैं। इस विधि में अनेक अवलोकनों के आधार पर, अनेक छोटे-छोटे अवलोकन, छोटे-छोटे एक्सपेरिमेंट के आधार पर सामान्य नियम तक पहुंचते हैं, एक सामान्य नियम की खोज करते हैं, सामान्य नियम तक पहुंचते हैं और फिर उस नियम को स्थापित करते हैं। यानी कि डिफरेंट डिफरेंट सोर्स को हम छोटे मोटे रिसर्च करते हैं और फिर उससे एक सामान्य नियम पर पहुंचते हैं जो कि सभी पर लागू हो, वो सभी पर अप्लाई हो। दूसरी इस निगमन विधि में हमारा है, इस विधि का प्रयोग करते समय इस जब विधि इस विधि का प्रयोग हम क्लास में करते हैं, शिक्षक द्वारा किया जाता है, तो किसी भी प्रकार के परिभाषा, उदाहरण या हिंट नहीं दिया जाता है, बच्चों को छोड़ दिया जाता है कि आप अपना खुद से एक्सपेरिमेंट कीजिए और जो भी आपके आंसर निकल रहे हैं उन आंसरों को इकट्ठी कर, इकट्ठा करिए और उसमें से जो आपको सबसे उचित, जो सब पे सही जस्टिफाई करे, उसको आप करेक्ट मानिए। इसमें पहले से कुछ भी नहीं बताया जाता है। और दूसरा है, अगला है, इस विधि में मुख्यतः तीन सूत्रों का प्रयोग किया जाता है। मतलब इस विधि का जब हम प्रयोग करते हैं तो मुख्यतः तीन बातों का ध्यान देते हैं। इस विधि का जब भी हम प्रयोग करते हैं तो हमेशा विशिष्ट से सामान्य की ओर आते हैं, विशिष्ट से विशिष्ट से सामान्य की ओर आते हैं, यानी स्पेशल टू जनरल की तरफ बढ़ते हैं। दूसरा, इसमें हमेशा ज्ञात से अज्ञात की ओर आते हैं, ज्ञात से अज्ञात की ओर बढ़ते हैं। तीसरा, स्थूल से सूक्ष्म की ओर बढ़ते हैं, यानी बड़े से छोटा की ओर बढ़ते हैं। ये इस विधि की खास बातें हैं जो कि बहुत ही महत्वपूर्ण विधि है, परीक्षा में आता है। दूसरे ही इसी का पूरक निगमन विधि है, आगमन विधि और निगमन, इसी का निगमन विधि है, पूरक है। इस विधि में नियम और जो भी शर्तें हैं, जो भी परिभाषाएं वगैरह हैं, बच्चों को पहले से बता दी जाती हैं कि आप ये परिभाषाएं याद कर लीजिए, ये तरीका याद कर लीजिए, इसी के आधार पर आपको एक्सपेरिमेंट करना है, इसी के आधार पर आपको आंसर निकालना है। इसलिए बिल्कुल इसकी अपोजिट पूरक निकलती है सामान्य। और इसकी खास बात है कि सामान्य नियमों के आधार पर, सामान्य नियमों के आधार पर विशेष परिस्थितियों के जो समस्याएँ हैं उनको समाधान करने की कोशिश की जाती है। जैसे यहाँ पर हम एक आपको उदाहरण देंगे, सामान्य नियम के आधार पर विशेष परिस्थितियों के आ, हल करने की सुविधा दी जाती है। जैसे हम जैसे बोलते हैं कि जैसे हमको घर में हम रहते हैं कि कोई स्क्रू ड्राइवर, कोई पेच हमको खोलना होता है, हमें पता है विशिष्ट है, उसमें क्या है कि हमको पेचकस से ही खुलेगा, लेकिन वहां पे क्या है, हम एक सामान्य नियम, एक स्थूल से सूक्ष्म की ओर, यानी कि हम देखते हैं उसमें जुआड़ लगाते हैं तो हम उसको पेचकस से ही खोल देते हैं, पेचकस में उसके चम्मच से खोलने की कोशिश करते हैं, चाकू से खोलने की कोशिश करते हैं। तो सामान्य नियम के आधार पर विशेष परिस्थितियों में हल निकालते हैं। जो सामान्य नियम है उसके आधार पर विशेष परिस्थिति की जो समस्याएं हैं उसका हल निकालने का प्रयत्न करते हैं। दूसरा, इस विधि में छात्रों को पहले से ही सारे नियम बता दिए जाते हैं, सारी शर्तें बता दी जाती है, तत्पश्चात उनसे उनका आंसर निकालने के लिए कहा जाता है। तो यह विधि उसकी, जैसे कि हमने अभी निगमन आगमन विधि में देखा था कि छात्रों को कुछ भी नहीं बताया जाता पहले से, और उनको खुद से अवलोकन करना होता है, खुद से अपने रिजल्ट की तरफ बढ़ना पड़ता है। लेकिन यहाँ पे हम छात्रों को पहले से ही उसका तरीका बता देंगे, ऐसे निकलेगा ऐसे निकलेगा, सिद्धांत बता देंगे, परिभाषा बता देंगे, उसके आधार पर उनको उन नियमों का अवलोकन करना होगा। तीसरा, इस विधि में जब हम शिक्षण करते हैं तो निम्न बातों का ध्यान देते हैं। पहला बहुत ही महत्वपूर्ण है, नियम एवं परिभाषा। नियम और परिभाषा पहले से तय होती है, बच्चों को पहले से बता दिया जाता है क्या करना है, क्या नहीं करना है, कैसे करना है। प्रयोग का उदाहरण, प्रयोग अनेक प्रयोगों के उदाहरण स्वरूप बता दिया जाता है कि ऐसे प्रयोग करना है, ऐसे उदाहरण द्वारा उनको समझा दिया जाता है। निष्कर्ष निकालना, निष्कर्ष कैसे निकलेगा ये भी पता, मतलब पूरी तरह से विद्यार्थी को टीचर के ऊपर निर्भर होना पड़ता है, टीचर उनको बताता है और उसी के अनुसार उस कार्य को करते हैं। तो अब हम बातें गुण और दोष की बात करते हैं। तो आगमन विधि का जो सबसे अच्छा गुण होता है, इसमें बच्चों में वैज्ञानिक दृष्टिकोण का विकास होता है, उनमें खुद से अवलोकन करने की शक्ति क्षमता का विकास होता है, उन्हें निर्णय लेने की शक्ति का विकास होता है, उनका आत्मविश्वास बढ़ता है, उनकी रटने की प्रवृत्ति कम होती है। यह छोटी कक्षाओं में बहुत ही उपयोगी होता है, क्योंकि छोटी कक्षाओं में हम जब बच्चों को करके बताते हैं चीज़ों को तो उनके बड़ी आसानी से समझ में आती है, क्योंकि उनके अंदर रटने की क्षमता उसमें नहीं रहती है, वो बच्चे समझ सकते हैं, रट नहीं सकते हैं छोटी कक्षाओं में। दूसरा, इसमें वैज्ञानिक दृष्टिकोण का विकास होता है, मैं पहले ही बता चुका। इस विधि का जो सबसे बड़ा दोष है, इस विधि में समय और परिश्रम बहुत अधिक लगता है, क्योंकि जब हम ढेर सारे एक्सपेरिमेंट करेंगे, उनके अवलोकनों को इकट्ठा करेंगे, तो इसमें समय लगेगा। यानी इसमें हम कह सकते हैं, जैसे बात है कि करके सीखने की प्रवृत्ति होती है, तो करके सीखने की प्रवृत्ति में जब हम जाते हैं तो हमें पहले से उस समय बहुत लगता है। और दूसरा, यह बड़ी कक्षाओं के लिए उतनी उपयोगी नहीं है जितना कि छोटी कक्षाओं के लिए उपयोगी है। इसमें समय और परिश्रम का ह्रास होता है। और जब हम यहाँ पे निगमन विधि के गुण और दोषों की बात करते हैं तो निगमन विधि के गुण की जब बात करेंगे तो निगमन विधि बड़ी कक्षाओं में बहुत ही उपयोगी सिद्ध होती है। निगमन विधि में समय और परिश्रम दोनों की बचत होती है निगमन विधि से। निगमन विधि की सबसे खास बात है कि एक साथ कई लोगों को इसको आसानी से कई एक ही शिक्षक द्वारा कई छात्रों को कई एक ही साथ में समझाया जा सकता है, उनको अध्ययनरत कराया जा सकता है, उनको पढ़ाया जा सकता है। समस्त विषयों का शिक्षण इस विधि द्वारा दिया जा सकता है। जबकि इस निगमन विधि का जो सबसे महत्वपूर्ण दोष है, बालक में रटने की प्रवृत्ति का विकास होता है, उनमें समझने की प्रवृत्ति का विकास कम हो जाता है, उनका वैज्ञानिक दृष्टिकोण कम हो जाता है, उनके एक दूसरे उनकी किसी और पे निर्भरता बढ़ जाती है, जबकि आगमन विधि में उनकी निर्भरता दूसरे पर घटती है, वो खुद से करने की प्रवृत्ति लाते हैं। तो छात्रों को खोज करने की प्रवृत्ति कम हो जाती है। दोस्तों, इस आगमन और निगमन विधि से मैं आपको समझाया, इससे जो भी समस्याएं हो आप कमेंट बॉक्स में लिखिए। हम आगे C-TET के सभी बिंदुओं को एक एक करके कि उनके छोटे छोटे बिंदुओं में एक बिल्कुल निगमन आगमन विधि द्वारा, इस पर विश्लेषण विधि द्वारा बताया था कि बिल्कुल छोटे छोटे टुकड़ों को करके उनमें हम उनका आपको समझाने का प्रयत्न करेंगे, जिससे आपको आसानी से समझ में आ जाए और परीक्षा में दिए गए सभी प्रश्नों को आप समझ सके और उसका उत्तर अच्छी तरह और सही ढंग से दे सके। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा, तथा बेल आइकॉन को ऑल पे प्रेस कर दीजिएगा, जिससे आने वाले वीडियो आपको सही समय पर नोटिफिकेशन मिल सके। निश्चित समय के अंदर हम C-TET के सारे सिलेबस को कवर करा देंगे, जिससे आपको परीक्षा में सफलता होने की पूरी पूरी संभावना बन जाए। धन्यवाद।